Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, पिछले काफ़ी समय से आप में से बहुत से लोगों को कमेंट आ रहा था और आपने मुझे engine के Back Compression के ऊपर में वीडियो बनाने को कहा है। Engine के Back Compression को Engine blow by भी कहा जाता है और अभी आप हमारे पास देख सकते हो engine के कुछ इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं। तो इन कंपोनेंट्स के हेल्प से मैं आपको प्रैक्टिकली समझाऊंगा कि engine Back Compression क्या होता है, क्यों होता है और इसे किस तरह से ठीक किया जा सकता है। तो वीडियो को आप पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। अब फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको ये कहूँ कि आप अगर engine के Compression को समझ जाओगे कि Compression स्ट्रोक क्या होता है, क्यों होता है, कैसे होता है, कब होता है, तो आप engine के Back Compression को भी समझ जाओगे, क्योंकि जो Back Compression होता है वो Compression स्ट्रोक से ही जुड़ा हुआ होता है। अब इसके लिए सबसे पहले क्या कि आप ये जो असेंबली है पहले आप इसे देखो, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये हमारा पिस्टन, ये है कनेक्टिंग रॉड, ये है crank shaft और ये जो पिस्टन का ये जो आप तीन Compression रिंग, सॉरी जो piston रिंग देख रहे हो आप, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है piston रिंग, क्योंकि कहीं ना कहीं इस वजह से ही Back Compression होता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे तीन piston रिंग आपको दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद आप देख सकते हो कि ये हमारे पास सिलेंडर ब्लॉक है, ये है सिलेंडर। अब इस सिलेंडर के अंदर में क्या होता है कि ये जो हमारा पिस्टन है वो कुछ इस तरह से यहाँ पे लगा हुआ होता है, ठीक है। और इस सिलेंडर के अंदर में इस पिस्टन का अप एंड डाउन मूवमेंट होता है। लेकिन यहाँ पे आपको गौर ये देना है कि ये जो हमारा piston रिंग है वो बेसिकली क्या करता है कि ये जो सिलेंडर है उसे सील कर देता है, यानी कि इस सिलेंडर के ऊपर में जो एयर और फ्यूल का जो रेशियो है, जो मिक्सचर है, वो नीचे लीक नहीं करना चाहिए। इसकी जिम्मेदारी होती है इस piston रिंग की। और दूसरी तरफ यहाँ जो नीचे में मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है, कुछ इस तरह का अरेंजमेंट होता है। तो नीचे में यहाँ पे जो engine ऑयल होता है वो भी लीक नहीं करना चाहिए नीचे से, और ऊपर इस एरिया में नहीं आना चाहिए, ठीक है। आप ये समझ गए। अब देखिए सबसे पहले क्या होता है कि इनटेक स्ट्रोक के टाइम पे क्या होता है कि ये जो पिस्टन है वो टॉप डेड सेंटर में होता है, वहां से वो नीचे आता है। उस टाइम पे जो air फ्यूल का रेशियो है वो इसके अंदर में आता है और diesel engine के केस में सिर्फ एयर इसके अंदर में आता है, ठीक है। उसके बाद जो अगला होता है वो होता है Compression स्ट्रोक, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं आपको बताऊं Compression स्ट्रोक के टाइम पे क्या होता है कि जो पिस्टन है, ठीक है, ये नीचे से, ये जो नीचे यहाँ पे है बॉटम डेड सेंटर, यहाँ से ऊपर की तरफ बढ़ना चालू करता है और इसके अंदर में जो air फ्यूल का रेशियो है या फिर जो एयर है वो उसे कंप्रेस करता है, ठीक है। उसे कंप्रेस को अगर हम लोग आसान लफ्जों में कहें, hindi में कहें तो उसे दबा देता है, ठीक है, तो Compression करता है। अब मैं आपको बताऊं कि ये जो स्ट्रोक है, इनटेक Compression या फिर कंबशन एग्जॉस्ट, ये चार स्ट्रोक है, वो लगातार चलते रहता है, पिस्टन का लगातार मूवमेंट होते रहता है। और इस वजह से क्या होता है कि ये जो piston रिंग है ये क्या होता है, ये वेयर आउट हो जाता है, ये घिस जाता है, कई बार कट जाता है, कई बार क्या होता है टूट जाता है। बेसिकली आसान लफ्जों में कहें तो जो सील है, वो सील जो इसके अंदर में हो रहा है इस piston रिंग की वजह से, वो ब्रेक हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ क्या होता है कि चूंकि इसके अंदर में लगातार पिस्टन का अप एंड डाउन मूवमेंट हो रहा है, तो ये जो सिलेंडर ब्लॉक, ये जो सिलेंडर लाइनर है, ये जो सिलेंडर है, इसका जो बोर है, जो इसका डायमीटर है, जो इसका व्यास है, वो बढ़ जाता है लगातार घिसने की वजह से। तो चाहे piston रिंग खराब हो या जो सिलेंडर का बोर है ये बढ़ जाए, तो क्या होता है, लीकेज होता है। ठीक है, अब देखिए पिस्टन कंप्रेशन स्ट्रोक के टाइम पे नीचे से ऊपर जा रहा है उसे दबाने के लिए, और चूंकि यहाँ पे लीक हो गया है, चाहे piston रिंग के वजह से हुआ हो, चाहे आपका जो सिलेंडर लाइनर उसके वजह से हुआ हो, तो लीक के वजह से क्या होता है कि जो एयर फ्यूल का रेशियो है, या चाहे कंबसन स्ट्रोक हो, जब इग्नाइट होता, जब जलता उस टाइम पे भी, तो जो एयर फ्यूल का रेशियो है, जो एयर फ्यूल का मिक्सचर है, जो हवा और पेट्रोल या हवा और डीजल जो है, वो नीचे लीक कर जाता है और यहाँ पे जो हमारा crank shaft है इस एरिया में वो लीक होके आ जाता है। और तीसरे स्ट्रोक के टाइम पे, पावर स्ट्रोक के टाइम पे, जब पिस्टन जो हमारा बॉट टॉप डेड सेंटर में है वहाँ से जब वो नीचे आता है, तो वो क्या करता है कि जो नीचे में हमारा इकट्ठा हो गया है एयर फ्यूल और जो engine ऑयल के साथ मिक्स हो चुका है, वो उसे कंप्रेस कर देता है। सही कंप्रेशन है जब नीचे से ऊपर जाए, लेकिन जब ऊपर से नीचे आता है और जब उसे कंप्रेस कर देता है तो वो हो जाता है Back Compression, यानी कि उल्टा कंप्रेशन हो जा रहा है। ऐसे होना चाहिए, ऐसा तो हो रहा है, लेकिन ऐसे भी हो रहा है। ठीक है, तो ये हमारे पास हो जाता है Back Compression. अब अभी तक आप समझ गए Back Compression क्या होता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर Back Compression हो, अगर लीक हो जाए और ये जो piston रिंग या फिर सिलेंडर लाइनर की वजह से लीक हो जाए और इस एरिया में हमारा एयर और फ्यूल का मिक्सचर आ जाए या फिर एग्जॉस्ट गैसेस भी आ जाए, उससे क्या होता है कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आने लगता है। सबसे पहला पॉइंट कि आपका engine का जो एफिशिएंसी है फ्यूल का, वो बहुत ही कम हो जाएगा, माइलेज बहुत ही कम हो जाएगा, क्योंकि फ्यूल वेस्ट हो जाता जाता है, फ्यूल नीचे आ रहा है। दूसरा पॉइंट, जो engine का परफॉर्मेंस है, जो engine का पावर आउटपुट है, वो भी आपको बहुत ही कम देखने को मिलेगा, क्योंकि कंबशन सही से नहीं हो पा रहा है तो पावर आउटपुट भी बहुत ही कम हो जाएगा। अब वहीं दूसरी तरफ क्या होगा कि चूंकि नीचे में जो हमारा पेट्रोल वगैरह है, जो डीजल है या फिर जो ऑयल है, वो आपस में मिक्स हो चुका है, तो सबसे पहले तो आपका जो engine ऑयल का जो लुब्रिकेशन का एफिशिएंसी है वो बहुत ही कम हो जाता है। दूसरी तरफ आपको अपने गाड़ी के एग्जॉस्ट से, साइलेंसर से ब्लैक स्मोक, गाढ़ा ब्लैक स्मोक आपको देखने को मिलने वाला है। उसके अलावा क्या होगा कि जो आप, जो हमारे गाड़ी का engine में जो हमारा जो मोबिल डालने का, जो engine ऑयल डालने का जो लोकेशन होता है, जो कैप होता है, अगर वो खुला रहेगा तो वहाँ से आपको engine ऑयल बाहर निकलते हुए दिखाई देगा, क्योंकि ये जो पिस्टन है वो लगातार घूमते रहता है और वो उसे क्या करते रहता है, कंप्रेस करते रहता है। ठीक है, इसके अलावा जो dipstick होता है जिससे हम लोग engine ऑयल चेक करते हैं, तो आपको जो dipstick है वहाँ से भी, उस एरिया से भी स्मोक, धुआं निकलते हुए दिखाई देगा और वहाँ से ऑयल निकलता हुआ भी दिखाई देगा। और Back Compression की वजह से क्या होता है कि जो engine के इंपॉर्टेंट रनिंग पार्ट्स है वो भी ख़राब हो जाते हैं, हो सकते हैं, क्योंकि लुब्रिकेशन सही से नहीं हो पाता है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि जो Back Compression है, जो Engine blow by है, उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट रीजन क्या होता है कि जस्ट इस जो crank shaft के नीचे में यहाँ पे crank case होता है और यहाँ पे एक PCV valve होता है, यानी कि positive crankcase ventilation valve. Basically आसान लफ्जों में कहें तो ये जो PCV valve होता है वो ये काम करता है कि ये जो crank case में अगर अनवांटेड गैस आ गया है, ठीक है, जो एग्जॉस्ट गैस या कोई और गैस भी अनवांटेड आ गया है, तो उस टाइम पे क्या होता है कि मैं आपको बताऊं कि जो PCV valve है वो उसे रिलीज कर देता है, वेंटिलेट कर देता है, ये जो crank case है वहाँ से निकाल देता है। लेकिन अगर वो clogged हो जाए, वो जाम हो जाए, तो इस वजह से भी Back Compression का चांसेस जो है, जो Engine blow by का चांसेस है, वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो piston ring से, सिलेंडर लाइनर की वजह से या फिर PCV जो वाल्व है उसके वजह से Back Compression होता है। और अगर Back Compression हो, जो कि खास करके diesel engine में ज़्यादा होता है, क्योंकि diesel engine का जो Compression रेशियो होता है वो ज़्यादा होता है, तो अगर Back Compression हो तो उस केस में engine को ओवरऑल करना पड़ता है, engine को दोबारा से बनवाना पड़ता है, या तो आपको पिस्टन का जो सेट है उसे चेंज करना पड़ेगा, सिलेंडर ब्लॉक चेंज करना पड़ेगा, सिलेंडर लाइनर चेंज करना पड़ेगा। इस तरह का काम आता है जो कि खर्चीला काम होता है। तो ये प्रॉब्लम आता है जब इस तरह का आपको या तो piston ring या फिर सिलेंडर लाइनर ख़राब हो जाए, और ये होता है engine का Back Compression या फिर engine blow by. I am sure आज की इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप engine के Back Compression के बारे में अच्छी तरह समझ गए होंगे। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.